आज के सेशन में हम देखने वाले हैं कि आईएनसी कैसे फॉर्म हुई। आईएनसी मतलब इंडियन नेशनल कांग्रेस, और उससे पहले कौन-कौन सी बॉडीज आई, वो क्यों नहीं सक्सेसफुल हुई, आईएनसी ही क्यों इतनी सक्सेसफुल हुई। और ये एक इंपॉर्टेंट टॉपिक है, इसमें से क्वेश्चंस अक्सर एग्जाम के अंदर आया करते हैं, तो इसको बहुत ध्यान से देखिएगा। इसके अंदर एक एक चीज़ की क्लैरिटी मैं आपको दूंगा और वो तमाम क्वेश्चंस भी कर लेंगे जो बन सकते हैं इंडियन नेशनल कांग्रेस से, ताकि आपको ज़्यादा माथा ना मारना पड़े और ज़्यादा किताबों के अंदर उलझना ना पड़े, क्योंकि ये कंटेंट बनाया ही मैंने उस एंगल से हुआ है। आइए देखते हैं इसके अंदर। सबसे पहले तो मैं बात करता हूं 1864 की। इसके अंदर क्या होता है कि ट्रांसलेशन सोसाइटी बनाई जाती है, जिसको कि साइंटिफिक सोसाइटी भी बोला जाता है। इसके बनाने के पीछे व्यक्ति जो थे उनका नाम हुआ है सर सैयद अहमद खां। ठीक है भाई, ये एक मुस्लिम है, इनके नाम से ही पता लग रहा है। और इन्होंने एक यूनिवर्सिटी हुई है अलीगढ़ मुस्लिम यूनिवर्सिटी, ये भी इन्होंने ही बनाई ही। कहाँ पे बनाई थी? उत्तर प्रदेश में। ये बनाई थी 1875 में, 1875 के अंदर। तो ये जो दो काम है 1864 और 1875 वाले, ये किसने किए? ये इस व्यक्ति ने किए हैं, सर सैयद अहमद खान ने। और यही वो व्यक्ति थे जिन्होंने, अ, मुस्लिम्स के अंदर एक ये भावना स्टार्ट की थी कि भैया आपके लिए, आप अलग हैं, आपके लिए एक अलग नेशन होनी चाहिए। तो ये जो सारी जो छोटी-छोटी सी चीज़ें होती है ना, जो एक इनिशिएशन होता है, वो बाद में कितनी बड़ी हो जाएगी वो हम आगे चल के देखेंगे। अब 1875 में क्या होता है, इंडियन लीग बनाई जाती है और इसको फाउंड कौन करते हैं, शिशिर कुमार घोष। ये यहाँ पे आप देख सकते हैं, ये है शिशिर कुमार घोष। और इसका ऑब्जेक्टिव क्या होता है, stimulating a sense of nationalism, यानी कि ये एक तरह से लोगों के अंदर नेशनलिज्म, राष्ट्रीय एकता की भावना जो है लोगों के बीच में इंस्पायर करने के लिए ये बनाई गई थी। और जो शिशिर कुमार घोष हैं, इन्होंने एक काम और किया था, अमृता बाजार पत्रिका 1868 में, ये भी ये लिखते थे, एक पत्रिका थी उसके लिए ये लिखते थे, जिसका नाम कहेंगे हम अमृता बाजार पत्रिका। तो इसमें आपको I think इस स्लाइड में आपको इतने कंफ्यूजन तो कोई रहेगा नहीं, सब क्लियर हो गया होगा। अब हम आगे बढ़ते हैं क्योंकि हमें तुरंत आईएनसी पे जंप करना है। और आगे बढ़ने से पहले कुछ कुछ चीज़ें सर सैयद अहमद खान के बारे में, ये मैंने एक पोस्टर सा बना रखा है कि <clears throat> ये एक एंग्लो इंडियन फिलोसफर हुए हैं, और जो इनकी डेथ हुई थी 1898 में हुई थी। और फाउंडर हैं, अभी मैंने बताया एएमयू के फाउंडर हैं, यूनिवर्सिटी थी जो अलीगढ़ मुस्लिम यूनिवर्सिटी। और इनको एक टाइटल भी दिया गया था जावद उद दौला, जावद उद दौला इन 1842 बाय बहादुर शाह जफर टू। तो ये आपको ध्यान रखना है कि इनको ये टाइटल किसने दिया था। और इन्होंने कुछ अपनी राइटिंग्स भी लिखी, अ, इन्होंने लिखा causes of the Indian mutiny, इसके बारे में एक लिखी है। और साथ में आप देखिए ये I think उसी के बारे में लिखी होगी जो क्रांति हुई थी 57 की। और इन्होंने मुस्लिम लीग बनाई, ये तो मैंने आपको पहले ही बता दिया है। और <clears throat> इनके व्यू थे जो वो चेंज हो गए थे after the Hindu Urdu controversies and his reformist policies became more Muslim focused. पहले ये बढ़िया व्यक्ति हुआ करते थे, लेकिन बाद में इनके व्यूज़ चेंज हो गए और बाद में फिर ये बहुत ज़्यादा मुस्लिम प्रो हो गए एज़ कंपेयर टू हिंदूज। तो इनका पूरा फोकस जैसे एक तरह से कह लीजिए कि मुस्लिम्स पे ही हो गया। और वही मैंने आपको पहले भी बताया कि बाद में इन्होंने ये भी बोलना शुरू कर दिया था कि मुस्लिम्स के लिए एक अलग से राष्ट्र होना चाहिए, वहाँ से ये भावना फिर उत्पन्न होती है और फिर वो आगे चल के बहुत बड़ा रूप ले लेती है। हम आगे चलते हैं 1876 की बात करते हैं। जो जो मेन मेन पर्सनैलिटीज होंगी जिनके बारे में पूछा जा सकता है उनके साथ के साथ क्वेश्चंस भी करते जाएँगे। या जैसे अभी सर सैयद अहमद खान के बारे में मैंने मेन मेन हाईलाइट्स बता दी, ऐसी बाकियों का भी करते जाएँगे। जैसे गांधी जी हो गए, रविंद्रनाथ टैगोर हो गए, सुभाष चंद्र बोस हो गए, जो जो मेन मेन रहेंगे ना उन सब के बारे में देखते जाएँगे। आप देखिए 1876 में क्या होता है, इंडियन एसोसिएशन फॉर्म होती है। इसके फाउंडर कौन थे? एस एन बनर्जी थे और आनंद मोहन बोस थे। यहाँ पे आप देख सकते हैं ये आनंद मोहन बोस हैं और ये फॉर्मर कांग्रेस प्रेसिडेंट भी रहे। और ये जो है ये एस एन बनर्जी हैं, यानी कि सुरेंद्रनाथ बनर्जी। इनके बारे में एक और चीज़ ध्यान रखिएगा कि इनको राष्ट्रगुरु का टाइटल भी दिया गया था। राष्ट्रगुरु का टाइटल इनको मिला है, लेकिन राष्ट्रपिता का टाइटल महात्मा गांधी को मिला है। तो दोनों में कंफ्यूज नहीं होना। अगर पेपर के अंदर राष्ट्रगुरु आ जाए तो प्लीज भाई उल्टा पुल्टा मार्क मत कराना सिली मिस्टेक के चक्कर में। अब इंडियन एसोसिएशन बनाने के पीछे कारण क्या था, ऑब्जेक्टिव क्या था? एक तो पॉलिटिकल, इंटेलेक्चुअल और मटीरियल एडवांसमेंट हो जाए लोगों की, यानी कि लोग पॉलिटिकली बहुत ज़्यादा समझदार हो जाए कि किसको वोट देनी है, हमारी गवर्नमेंट कैसी होनी चाहिए, कैसी पॉलिसीज होनी चाहिए। इंटेलेक्चुअली मतलब बुद्धि से भी थोड़ा सा तेज हो जाए, जो कि एजुकेशन से किया जा सकता है। और मटीरियल एडवांसमेंट की, यानी कि जैसे हम आज की डेट में देखते हैं कितनी ज़्यादा मटीरियल एडवांसमेंट होगी, कंफर्ट के कितने बड़े-बड़े साधन आ गए हैं। तो इस तरह से ये तीन एडवांसमेंट्स चाहते थे। और जो इन्होंने क्या किया था, एक और काम किया था, अपोज किया था एल्बर्ट्स बिल को। तो अगर पेपर के अंदर आ जाए कि एल्बर्ट बिल को किसने अपोज किया था, इंडियन एसोसिएशन ने किया था, जिसके अंदर थे आनंद मोहन बोस और S N Banerjee. I think ये स्लाइड तुरंत आपको याद हो गई है, इसके पीछे मुझे नहीं लगता कि और एक्स्ट्रा कुछ एफर्ट मुझे पुट करने की जरूरत है। अब हम मेन पार्ट पे आ जाते हैं इंडियन नेशनल कांग्रेस के ऊपर। आप देखिए 1885 में ये बनती है, तो सीधा पहला क्वेश्चन आता है कि कब बनी, तो 1885 में बनी इंडियन नेशनल कांग्रेस। अब सबसे पहले तो मैं ये आपके दिमाग में आएगा कि यही सक्सेसफुल क्यों हुई। इसके पीछे एक कारण था कि इसको जो बनाने का कारण है वो है तो यही कि लोगों को जागरूक किया जाए, देश को आज़ाद करवाया जाए, लेकिन इसके पीछे जो व्यक्ति लगे, यानी इसको बनाने में जिसका हाथ था, वो एक अंग्रेज थे, ब्रिटिशर थे। और आप समझ सकते हैं कि वो डफरिन साहब के पास आए और उन्होंने बोला कि भैया यहाँ हमें एक पॉलिटिकल पार्टी बनानी है, तो प्लीज़ हमारी हेल्प कीजिए, हमें बनाने दीजिए, निवेदन किया इनसे। तो डफरिन साहब, लिटिल डफर, इन्होंने सोचा कि भैया ये तो एक छोटे मोटे कीड़े मकोड़े हैं, ये इनको माइक्रोस्कोपिक बॉडी समझते थे, बिल्कुल छोटा मोटा समझते थे। इन्होंने बोला निकल जाओ यहाँ से, बनाओ यार, तुम्हें जो बनाना बनाते रहो। तो उन्होंने फिर क्या किया, यहाँ पे बनाई ये वाली पार्टी। किन्होंने बनाई, अब एक एक करके हम देखेंगे। सबसे पहले तो नाम आएगा एलन ऑक्टेवियन ह्यूम का। यही है वो जो ब्रिटिशर हैं, जिन्होंने मतलब कि इनसे बात की और ये पार्टी को फॉर्म कर दिया गया। इन्होंने देखा कि थोड़ी सी ऐसी पॉलिसीज़ है भारत के अंदर जो अंग्रेज़ उतनी अच्छी नहीं इंप्लीमेंट कर रहे हैं, तो उस वजह से इन्होंने ये पार्टी को बना दिया ताकि एक ऑपोजिशन ज़रूर रहे कि भैया कोई भी पॉलिसी कभी भी आती जा रही है जिससे कि बहुत सारे लोगों का नुकसान भी हो रहा है। और आप देखिए कि बहुत सारी पहले फेमाइंस भी आ चुकी हैं, कभी भूखमरी आ रखी है, कभी सूखा पड़ गया, कभी बाढ़ आ गई, जिसकी वजह से बहुत सारे लोगों, बहुत सारे लोगों को रोग लगे, बहुत सारे लोग मर गए, ऐसा बहुत हुआ। और ब्रिटिश गवर्नमेंट ने शायद उतना ध्यान भी नहीं दिया। इसके साथ साथ लोगों को बहुत सारी बीमारियां लग गई, कॉलरा लग गया, ये डायसेंट्री लग गई, मतलब इससे बहुत बड़ा देश का नुकसान हुआ। मतलब ह्यूमन कैपिटल का हमारी कह लीजिए या हमारे देश के लोगों का बहुत ज़्यादा नुकसान हुआ एक तरह से। अब यहाँ पे क्या होता है, ये बनाई कहाँ जाती है, मुंबई के अंदर बनाई जाती है। सबसे पहला तो ये सवाल आ सकता है। साथ में फाउंडर कौन है, तो ए ओ ह्यूम है जो कि एक ब्रिटिशर है, ये दिमाग में रहना चाहिए। लेकिन अगर इंडियंस की बात करें कि इंडियंस कौन-कौन इसके अंदर इन्वॉल्व है, तो हम बोलेंगे दादा भाई नौरोजी और दिनशा एडुलजी वाचा। ये है दादा भाई नौरोजी और ये है दिनशा एडुलजी वाचा। तो ये दोनों भी मतलब ये भारतीय हैं जिनका इसके पीछे मोटो था कि भैया ये हमें एक कांग्रेस पार्टी, एक पार्टी हमें बना लेनी चाहिए। मेन ये लोगों का दिमाग है, इन दोनों ने इनको अप्रोच किया, इन्होंने इनको अप्रोच किया और कुल मिला के ये पूरी की पूरी फीता कटाई इसकी हो गई पार्टी की। अब यहाँ पे देखिए कि ये जो दिनशा एडुलजी वाचा है, ये इनको 1917 में नाइटहुड का टाइटल भी दिया गया है। हालांकि रविंद्रनाथ टैगोर को भी दिया गया था, वो हम आगे जाके पढ़ेंगे जब वहां पे पहुंच जाएंगे। तो ये आपको एक एक्स्ट्रा फैक्ट ध्यान में रखना है। और दादा भाई नौरोजी के बारे में अभी आगे एक स्लाइड आएगी तो उसमें मैं कुछ और फैक्ट्स बताऊंगा, इन्होंने कौन कौन सी बुक्स लिखी, कौन सी सोसाइटी बनाई, आईएनसी तो बनाई ही है। और एक ग्रैंड ओल्ड मैन अगर टाइटल बोल दिया जाए, जैसे मैं बोल रहा हूँ ग्रैंड ओल्ड मैन भारत का, तो वो दादा भाई नौरोजी को ही हम लोग बोलते हैं। तो ये आप ध्यान रखना एक एक्स्ट्रा फैक्ट है। और वाइसरॉय उस टाइम पे कौन थे, लॉर्ड डफरिन थे। ये देखिए, ये डफरिन साहब हैं, लॉर्ड अपने साथ ऐसे ही लगा लेते थे, ये अपने आप को पगले भगवान समझा करते थे। तो अब समझ लीजिए, है ना, इनकी आरती हम उतार लें, एक लगा इनके कान पे। चलो <laughs> अब देखते हैं आगे। आप देखिए कि 1885 के अंदर क्या होता है, बॉम्बे के अंदर, मैंने अभी बताया ना मुंबई के अंदर ये सब कुछ हो रहा है, मुंबई को भी बॉम्बे बोला जाता तब। वहां पे जो इसके प्रेसिडेंट बनते हैं वो बनते हैं डब्ल्यू सी बनर्जी। आईएनसी की बात हो रही है, इसके मतलब इंडियन नेशनल कांग्रेस के। आप समझना यहाँ पे डब्ल्यू सी बनर्जी यानी कि व्योमेश चंद्र बनर्जी। अब ये कौन है, ये है एक हिंदू, समझना ये बहुत इंपॉर्टेंट फैक्ट्स है यहाँ पे। फिर 1886 में आप समझते जाना, 85, 86, 87, 88, ये चार साल को समझो आप पहले, ये बात मैं बात करता हूं। 86 में कौन बनते हैं, 86 में बनते हैं दादा भाई नौरोजी जो कि एक पारसी हैं। फिर 87 में कौन बनते हैं, मद्रास के अंदर होता है ये, मद्रास के अंदर होता है तो बदरुद्दीन तैयब जी बनते हैं जो कि एक मुस्लिम। फिर 88 में कौन बनते हैं? इलाहाबाद के अंदर सेशन होता है कांग्रेस का, वहां पे बहुत बड़ा सेशन किया जाता था, वहां पे फिर प्रेसिडेंट बनाया जाता था। वहां बनते हैं जॉर्ज यूल जो कि एक नॉन इंडियन है, आप समझना। फिर बाद में 1917 में एनी बेसेंट भी बनती है जो कि एक फीमेल है, आयरिश महिला है जो कि भारतीय भी नहीं है, यानी विदेशी महिला है। तो यहाँ पे आप देखिए कि ये क्यों किया जा रहा है, इसका पीछे कारण है, इसके पीछे एक भावना क्रिएट करना है कि भैया ये जो कांग्रेस पार्टी है ना, ये सिर्फ हिंदुओं की पार्टी नहीं है, ये सिर्फ मुसलमानों की पार्टी नहीं है, ना ये पारसियों की पार्टी है, ये सभी की पार्टी है, ना ये महिलाओं की पार्टी है, ना आदमियों की, सभी की पार्टी है। इसमें एक इंक्लूसिव पॉलिसी थी, इंक्लूजन किया गया था सबका, समझना इस चीज को, है ना। इसके अंदर से किसी को भी बाहर नहीं निकाला गया, इसीलिए सबको मौका दिया गया। अब एक और फैक्ट आता है यहाँ पे कि 1886 के बाद 1893 हुआ, फिर 1906 हुआ। इन तीन सालों में दादा भाई नौरोजी ही बने थे प्रेसिडेंट। अब ये 1886 में कहाँ हुआ? कलकत्ता में। 1893 में लाहौर में, 1906 में कलकत्ता में। तो ये तीनों सेशंस का मैंने वेन्यू लिख दिया और इसमें प्रेसिडेंट कौन रहे? दादा भाई नौरोजी रहे जो कि एक पारसी हैं। फिर 1906 में वो स्वराज का भी नारा देंगे, वो हम आगे जब चढ़ेंगे ना टाइमलाइन के साथ चलेंगे सारे के सारे में, ये नहीं कि कोई चीज़ पहले कर रहे हैं कोई चीज़ बाद में कर रहे हैं। जैसे जैसे टाइमलाइन चल रही है, समय चल रहा है, हम पैरेलली देखते जाएंगे कि अच्छा इस टाइम पे ये लोग ये कर रहे थे, वो लोग ये कर रहे थे, एक्सट्रीमिस्ट ये कर रहे थे, मॉडरेट्स ये कर रहे थे, सब एक टाइम के हिसाब से देखेंगे। वो क्या है कि एक सीक्वेंस में फिल्म चलेगी तभी तो मजा आएगा, उल्टा पुल्टा चलाते रहेंगे तो फिर क्या मजा आएगा। फिर 1887 के अंदर जो है ये मद्रास का हो गया, ये सब तो मैंने बता ही दिया। फिर 1917 में एनी बेसेंट बनती हैं, 1924 में गांधी जी बनते हैं। गांधी जी केवल एक ही बार बने थे, वो 1924 वाले के अंदर बने थे, महात्मा गांधी की बात हो रही है, बेलगांव में ये हुआ था। तो ये भी क्वेश्चन पूछा जा सकता है कि गांधी जी कितनी बार बने पूरे जीवन काल में कांग्रेस के प्रेसिडेंट और कहाँ पे बने, वो कहाँ पे उसका सेशन रखा गया था, तो बेलगांव में रखा गया था। फिर ऐसे ही जे एल नेहरू और ये जो दादा भाई नौरोजी हैं, ये दोनों मैक्सिमम टाइम्स बने, दोनों तीन तीन बार बने हैं। जे एल नेहरू देखिए, ये भी पहले प्रधानमंत्री भारत के रहे हैं, तो इसलिए इनके ऊपर भी क्वेश्चन आ सकता है। ये बने 1929 में, 36 और 37 में, 29 में 1929 में कहाँ हुआ था ये सेशन? लाहौर में। फिर 36 और 37 में कहाँ हुआ? फैजपुर के अंदर ही हुआ। समझ गए? I hope कि ये भी आपको क्लैरिटी होगी होगी। ये मैंने चारों की फोटोज भी लगा दी है, ठीक है। ये बदरुद्दीन तैयबजी साहब हैं, जॉर्ज यूल हैं, वोमेश चंद्र बनर्जी हैं, एनी बेसेंट हैं। तो ये आपको याद करने में आसानी रहेगी। अब हम आगे बढ़ते हैं, आइए 1931 का देखते हैं। 1931 में कौन बनते हैं? सरदार वल्लभ भाई पटेल बनते हैं, जो कि कराची में सेशन होता है। ये है सरदार वल्लभ भाई पटेल, ऐसे कनेक्ट करते जाओ। फिर 1938 में हरिपुरा सेशन होता है, वहां कौन बनते हैं? सुभाष चंद्र बोस। और हम आगे चल के जब इनके बारे में पूरे का पूरा पढ़ेंगे तो हम देखेंगे कि इनके पीछे पूरा पूरा हुजूम हो लिया करता था। ये इतने ज़्यादा फेमस हो गए थे क्योंकि ये ऐसी ऐसी बातें करते थे कि तुरंत सामने वाले को इंप्रेस कर दिया करते थे। दिमाग के बहुत ज़्यादा धनी थे, भेष बदलने में बहुत ज़्यादा तेज थे। ये इनके बारे में सब चीज़ें पढ़ेंगे, लेकिन एक वक्त जब आएगा इनका तब पढ़ेंगे। तो ये जो है नहीं, हम थोड़ा सा आगे इसलिए बढ़ रहे हैं क्योंकि हमें कांग्रेस के बारे में सारे सेशंस इंपॉर्टेंट वाले देखने हैं, बाद में हम वापस से टाइमलाइन पे आएंगे।
तो यहाँ पे देखिए कि <clears throat> 1939 में भी क्या होता है, यहाँ 38 में तो सुभाष चंद्र बोस साहब बन गए, लेकिन 39 में गांधी जी अड़ जाते हैं। यहाँ पे पूरा का पूरा होता है, कांग्रेस का इलेक्शन होता है, लेकिन गांधी जी बोलते हैं कि भैया यहाँ पे सुभाष को नहीं बनाना है, यहाँ पे पी सीतारमैया को बनाना है। तो जो पी सीतारमैया को वोट डालेगा समझ लेना गांधी को वोट डाल दिया, ऐसा हाल था। तो पी सीतारमैया कौन है? ये है पी सीतारमैया। तो यहाँ पे क्या हुआ, बहुत बहुत ज्यादा घमासान का टकराव हुआ और उसमें भी सुभाष चंद्र बोस साहब एकदम फर्स्ट डिवीजन के साथ पास हुए, सेकंड थर्ड भी नहीं, फर्स्ट डिवीजन के साथ पा, पास हुए। वहाँ सीतारमैया साहब को 10-15% कोई वोट मिले होंगे तो मिले होंगे। तो वो वहाँ पे भैया गांधी जी हिल गए भैया कि ये हो क्या रहा है, वो अड़ गए कि सुभाष चंद्र बोस को नहीं बनाना है। तो यहाँ पे क्योंकि उस टाइम पे इनके बीच में कॉन्फ्लिक्ट्स चल रहे थे, थोड़ा आइडियोलॉजिकल कॉन्फ्लिक्ट्स थे, वो हम आगे चल के देखेंगे। तो यहाँ पे क्या हुआ कि सुभाष चंद्र बोस साहब ने सोचा कि भैया ये लो, ये पड़ा तुम्हारा कांग्रेस का सेशन, ये पड़ी तुम्हारी प्रेसिडेंटशिप, <laughs> तो तुम अपने पास ही रखो, हम तो निकलते हैं, हम कुछ और बनाते हैं। तो इन्होंने फिर अपना ही एक फॉरवर्ड ब्लॉक बनाया था, वो आगे चल के हम फिर से देखेंगे। तो ये जो है 1939 की बात हुई। ये कहानी इसलिए बता रहा हूँ कि याद रहे, दिमाग में छपेगा तो तभी ना जब बातें बताऊंगा, ऐसी सीधा सीधा फैक्ट पढ़ के चला जाऊंगा तो बात ही क्या है फिर। और मैं देखता हूँ कि लोग बड़े अजीबोगरीब तरीके से पढ़ाते हैं यार, हिस्ट्री को कोई इंटरेस्ट ही नहीं लेता है यार, अजीब तरीके से इतना सोते हुए तरीके से पढ़ाएंगे तो कैसे बात बनेगी, मज़ेदार तरीके से पढ़ाना चाहिए, मुझे तो ऐसा लगता है। फिर 1948 के अंदर ये देखिए 39 की बात है, मैं 1948 में बोल रहा हूँ, पी सीतारमैया यहाँ पे बनते हैं, पत्ताभी सीतारमैया, और साथ में इनके जे एल नेहरू भी बनते हैं, और ये जयपुर का सेशन होता है। फिर 1948 में देखो, या 1948 के अंदर ही एक और चीज़, एक और दुखद घटना होती है, वो घटना है कि गांधी जी की डेथ होती है। यहाँ पे नाथूराम गोडसे जो है ये गांधी जी को फायर कर देते हैं, जैसे कि आप देख पा रहे हैं इसके अंदर फोटोग्राफ के अंदर भी मैं दिखा रहा हूँ। तो ये क्यों फायर करते हैं, इनका मानना था कि देश को डिवाइड करने के पीछे गांधी जी का हाथ है, ये चाहते तो रोक सकते थे, इनके अपने थ्योरी थे, अपनी आइडियोलॉजी थी, तो इसीलिए गांधी जी को यहाँ पे गांधी जी की हत्या कर देते हैं। तो ये जो है ये सभी लोगों को आप देख सकते हैं, विद पिक्चर्स देख सकते हैं, मैंने बेटर अंडरस्टैंडिंग के लिए यहाँ पे लगा दिए ताकि इजीली आपको समझ में आ जाए। अब आगे बढ़ते हैं, आगे देखिए, अब इंपॉर्टेंट क्वेश्चंस के ऊपर आ गए हैं हम। इनमें देखो सबसे पहले तो आएगा कि फर्स्ट सेशन जो हुआ कांग्रेस का, सबसे पहला वो हुआ कहां पे था? बॉम्बे में तो हुआ, लेकिन हुआ कहां पे था? तो गोकुल तेजपाल संस्कृत स्कूल है, उसके अंदर हुआ था। ये दिमाग में घुसा लो अपने। फिर स्वराज जो है ये पहली बारी कौन से कांग्रेस प्लेटफॉर्म पे यूज किया गया या उसका सेशन कहां पे रखा गया था कि जहां पे स्वराज को यूज किया गया? ये 1906 का सेशन था, कलकत्ता के अंदर हुआ था। आगे चल के हम पढ़ेंगे कि यहाँ पे दादा भाई नौरोजी ने स्वराज की डिमांड की थी, लेकिन खुद से नहीं की थी। ये इनको एक्सट्रीमिस्ट लोग थे जो जैसे बाल गंगाधर तिलक साहब थे, उन्होंने बहुत ज़्यादा फोर्स किया, बहुत ज़्यादा सुनाया, तब जाके इन्होंने ये किया था। क्योंकि एक्चुअली में क्या कि कांग्रेस का जो सीधा सीधा फंडा था ना, इनका था कि बस अपनी जो बातें हैं लोगों तक पहुंचाओ, लोगों को जागरूक करो, लेकिन ये थोड़ा सा आगे नहीं बढ़ रहे थे, ये समझिए इस चीज को। लेकिन जो एक्सट्रीमिस्ट थे उनका सीधा सीधा टारगेट होता था कि भैया आर या पार करके हमें देश के अंदर स्वराज लाना, अपना राज लेके आना है। तो वो उनका ये मानना था कि भैया तुम ठीक है जो कर रहे हो बहुत अच्छा है, लोगों को जागरूक कर रहे हो, अवेयर कर रहे हो, ये एक पॉइंट तक ठीक है, लेकिन उसके आगे क्या, उसके आगे भी तो कुछ करो, आगे तो कुछ डंडा चलाएँगे तभी तो बात करेंगे ये लोग, नहीं तो ये तो हमारे ऊपर ही हावी होते रहेंगे। तो ये जो चीज़ थी ये कौन लेके आए थे, एक्सट्रीमिस्ट लेके आए थे। वो हम आगे चलेंगे फिर वही वाली बात हो जाएगी, मैं बार बार एक ही वर्ड बोली जा रहा हूँ, आगे चलेंगे तो देखेंगे। अब क्या करूँ यार मैं, वो जो कनेक्शन ऐसे ही बिल्ड करने पड़ेंगे। फिर पहली विमेन प्रेसिडेंट जो बनी वो एनी बेसेंट बनी 1917 में कलकत्ता सेशन में। ठीक है भाई, एनी बेसेंट ये रही, 1917 में कलकत्ता में सेशन हुआ था, उसके अंदर ये बनी फर्स्ट वुमेन प्रेसिडेंट। लेकिन क्योंकि ये एक भारतीय थी, एक आयरिश महिला थी, तो अगर आपसे भारतीय महिला पूछ लिया जाए तो first Indian women president, Indian women बोल रहा हूं मैं, तो वो आ जाएगा सरोजिनी नायडू। 1925 में कानपुर में सेशन हुआ तो ये सरोजिनी नायडू है, 1925 में कानपुर सेशन में ये बनी थी प्रेसिडेंट। टोटल वीमेन प्रेसिडेंट जो अब मतलब पूरे के पूरे कांग्रेस के अंदर आज तक की हिस्ट्री में बनी है वो टोटल तीन बनी, पहली एनी बेसेंट, दूसरी सरोजिनी नायडू, तीसरी नलिनी सेन गुप्ता। ठीक है, नलिनी सेन गुप्ता। अब आगे चलते हैं, फर्स्ट मुस्लिम प्रेसिडेंट की बात करते हैं। तो मैं पहले भी अभी बता चुका हूं आपको कि ये बदरुद्दीन तैयब जी हैं, इनको पहला मुस्लिम प्रेसिडेंट इसमें बनाया गया। अभी पिछली स्लाइड में बता के आया हूं 1887 में मद्रास के अंदर। फिर youngest president of Indian National Congress की अगर मैं बात करूं तो ये बने थे मौलाना अबुल कलाम आज़ाद, ये बहुत यंग उम्र के अंदर ही बन गए थे। फिर इसके अलावा अगर मैं मैक्सिमम टाइम्स की बात करूं तो अभी मैंने थोड़ी देर पहले भी आपको समझाया था कि दादा भाई नौरोजी ने तीन बार प्रेसिडेंटशिप संभाली और जे एल नेहरू ने भी तीन बार, तो ये दोनों आ जाएँगे इसके अंदर। फिर फर्स्ट विलेज सेशन, पहला गाँव के अंदर जो सेशन रखा गया वो था फैजपुर में नियर जलगांव, और ये 1936 में रखा गया था। यहाँ पे प्रेसिडेंट कौन थे, जे एल नेहरू साहब थे, ये आपको ध्यान रखना है। नेक्स्ट क्वेश्चन हमारा पूछा जा सकता है कि कंप्लीट इंडिपेंडेंस की जो डिमांड रेज हुई थी पहली बार कि हमें पूर्ण स्वराज चाहिए, कंप्लीट इंडिपेंडेंस मतलब पूर्ण स्वराज चाहिए, ये किस सेशन में हुई थी? ये लाहौर सेशन में हुई थी उन्नीस सौ उनतीस के अंदर। ठीक है, ये सब डिटेल्स में पढ़ेंगे एक एक करके, सब डिटेलिंग इसकी आएगी, अभी बस देखते जाओ इन क्वेश्चंस को। फर्स्ट टाइम वंदे मातरम जो सॉन्ग गाया गया था ये किस सेशन में कांग्रेस के गाया गया था? तो कलकत्ता सेशन में गाया गया था 1896 के अंदर। ठीक है भाई, 1896 के अंदर। फिर पहला बार नेशनल एंथम जो भारत का है जनगण मन, इसको कौन से सेशन में गाया गया था? तो इसको कलकत्ता सेशन में गाया गया था 1911 में, 1911 में। और ये बनाया किसने है नेशनल एंथम हमारे देश का? रविंद्रनाथ टैगोर ने बनाया है। इनके बारे में डिटेल में करेंगे अभी स्टडी, थोड़ी देर रुकिए, सब करेंगे डिटेल में। Constitution need to be emphasised, कि कॉन्स्टिट्यूशन को एम्फेसाइज करना है। यहाँ पे कॉन्स्टिट्यूशन के बारे में जो बातचीत शुरू हुई, इसका हो हल्ला शुरू हुआ, ये कौन से सेशंस के अंदर हुआ? तो दो सेशंस थे। पहला फर्स्ट सेशन तो था इलाहाबाद का सेशन 1888 में, उसमें बोला गया कि constitution needs to be emphasised.
दूसरा, क्योंकि ऐसे ही चल रहा था सब कुछ देश के अंदर भाई, कोई कॉन्स्टिट्यूशन ही नहीं था, तो इसीलिए इनका मानना था कि भैया कॉन्स्टिट्यूशन तो लेके आओ तुम, इसके हिसाब से चलो, ये नहीं कि तुम कुछ भी आज ये पॉलिसी ले आए कल को वो पॉलिसी ले आए। फिर दूसरी बार इसका हो हल्ला मचा सेकंड टाइम पून, अ, पूना सेशन के अंदर, पूना सेशन के अंदर 1895 में, ये 1888 है, ये 1895 है, ठीक है, तो ये दो बार हो गया। अब ऑल इंडिया खादी बोर्ड, ये जो खादी कपड़ा होता है, खादी का जो बोर्ड बनाया गया, ये कौन से सेशन में बनाया गया था? ये दिल्ली के अंदर एक सेशन हुआ था 1923 में, उस सेशन के तहत क्या किया गया, एक डिसीजन लिया गया कि खादी का बोर्ड बनाया जाएगा। फिर खादी को कंपलसरी कौन से सेशन में किया गया? यहाँ पे तो था बोर्ड बनाया गया, कंपलसरी कब किया गया? गुवाहाटी सेशन में किया गया 1926 में। तो कंफ्यूज नहीं होना, जो एग्जामिनर पूछेगा उत्तर वही देना है हमें। फिर ऑल इंडिया यूथ कांग्रेस जो है ये किस सेशन में बनी? तो ये कलकत्ता के सेशन में बनी 1928 के अंदर, ऑल इंडिया यूथ कांग्रेस, जवान जवान लोग थे। Fundamental rights and economic policy का प्रपोजल जो पास हुआ, फंडामेंटल राइट्स और इकोनॉमिक पॉलिसी का, ये कौन से सेशन में हुआ कांग्रेस के? तो ये कराची सेशन में हुआ था 1931 के अंदर। फिर कांग्रेस ने डिक्लेयर किया, मतलब कांग्रेस को इलीगल डिक्लेयर कर दिया गया। ये बताइए कौन से सेशन में कांग्रेस को इलीगल डिक्लेयर कर दिया गया? तो ये 1932 में ऐसा हुआ और 1933 में ऐसा हुआ कि कांग्रेस को इलीगल घोषित कर दिया गया। पहले तो इन्होंने सोचा ब्रिटिशर्स ने कि भैया ये तो हमारे लिए कीड़े मकोड़े हैं, छोटे लोग हैं, लेकिन बाद में जब इनकी, इनके पाँव फैलते गए फैलते गए कांग्रेस के, तो इन, इन्होंने अपना मतलब जलवा दिखाना शुरू कर दिया। तो बाद में फिर कांग्रेस को इलीगल ही डिक्लेयर कर दिया गया जब ये लोग पूर्ण स्वराज की मांग करने लगे थे। ये देखिए लाहौर सेशन में उन्नीस सौ उनतीस में पूर्ण स्वराज की मांग कर रहे हैं, उसके बाद जैसे जैसे हालात खराब होते गए तो कांग्रेस को इलीगल डिक्लेयर करना शुरू कर दिया गया। फिर एक वर्ड आया सोशलिज्म। सोशलिज्म को पहली बार कब यूज किया गया, कौन से कांग्रेस के सेशन में, मतलब दुनिया में नहीं, कांग्रेस ने सबसे पहले कब किया यूज? तो 1936 के अंदर लखनऊ सेशन हुआ जिसमें कांग्रेस ने सोशलिज्म शब्द का इस्तेमाल किया। तो ये सारे क्वेश्चन थे, और भी कोई क्वेश्चन है क्या? जी नहीं। तो ये सारा था कांग्रेस के बारे में, कांग्रेस में क्या क्या हुआ, कौन कौन प्रेसिडेंट रहे, क्या क्या क्वेश्चन बनते, सारा मैंने डिटेल में बता दिया। और बिल्कुल मेरा कोशिश ये रहती है कि इन सेशंस के अंदर ना मैं एक मिनट भी आपका वेस्ट ना करूँ, और जितना भी एक्स्ट्रा इनपुट होता है, एक्स्ट्रा इंफॉर्मेशन होती है ना, वो सारी टकाटक बोलूं। और आप देखेंगे कि मैं बिल्कुल कोशिश करता हूँ मोनोटोनस तो हमारा सेशन बिल्कुल ना रहे, और एक के बाद एक इंफॉर्मेशन आती रहती है, कहानी को मैं पूरा जोड़ के बताता हूँ, ना इधर होने देता हूँ चीज़ को, ना उधर होने देता हूँ। ये मेरी कोशिश रहती है ताकि आपको और ज़्यादा अच्छा फील हो, आपको समझ आए चीज़ें। ये नहीं कि सिर्फ एक बारी रीड करके चले गए, वो उसका कोई मतलब भी नहीं है। रीड तो आप भी कर लेंगे, फिर, फिर ये मतलब कोर्स लेने का कोई यूसेज ही नहीं रहेगा आपका। मैं बहुत तसल्ली के साथ ये सब चीज़ें कर रहा हूँ, और आपको क्या करना है कि एक तो हमारी पीडीएफ्स को पढ़ना है तसल्ली के साथ, और ये जो सेशंस हैं इनकी जो पीपीटीज मैं प्रोवाइड कर रहा हूँ आपको, ये पूरी आपको डिटेल में पढ़नी है।
बस इतना भी कर लेंगे ना तो आपका काम हो जाएगा, मैं बता रहा हूँ। आपके पास कोई प्रीवियस ईयर की किताब है आप उसको लगा लीजिए, नहीं तो हमारा जो पीडीएफ कोर्स है उसके अंदर जो एमसीक्यूज हमने प्रोवाइड कर रखे हैं वो लगा लीजिए, मोर देन सफिशिएंट रहेगा, आप पक्का एग्जाम के अंदर फोड़ के आएंगे। चलिए हम मिलते हैं नेक्स्ट सेशन में, उसके अंदर फिर हम टाइमलाइन में आगे की बात करेंगे। इसमें तो सिर्फ कांग्रेस की बात की है, 1885 के अंदर कांग्रेस बनी, फिर 86 की, 87 की, 88 की बात की, मेनली ये चार सालों की बात की। 88 के बाद क्या होता है, मतलब 85 के आसपास ही और भी तो चीज़ें चल रही थी, तो वो क्या होती है वो अगले सेशन में बात करेंगे। अभी ये तो मैंने आपको एक फॉरवर्ड लेके जाके दिखा दिया कि अच्छा कांग्रेस ने ये ये काम किए, ये ये इन्होंने अपने जलवे दिखाए, लेकिन यही जलवे अब आगे एक एक करके हमें देखने भी हैं और साथ में बाकी के लोग क्या कर रहे थे, जैसे कि मैंने बोला ना एक्सट्रीमिस्ट लोग क्या कर रहे थे, ये तो कांग्रेस वाले हो गए, मॉडरेट्स बोलते हैं इनको, जैसे वो होता है ना लेफ्ट राइट विंग, वही वाला समझ लीजिए। तो अब आगे जो गर्म दल वाले थे, ये नरम दल वाले हैं, तो गर्म दल वाले क्या कर रहे थे वो भी हम अगले सेशन में देखेंगे। Okay guys, bye bye, take care, see you, love you all.